Hello बच्छो, in the last lecture we did gravitational potential energy and what was that amount of work done in taking a body from infinity to a point उस point पे जहां हम जिस body को लेकर आ रहे हैं उसकी potential energy निकालना चाहते हैं पहली बात Number 2, वो जो point है वो कहा होगा किसी other body के field के अंतर होगा Because without field there is no burden, अगर field है तो कोई काम नहीं करना बढ़ता है अगर field है तो काम करना बढ़ता है, that is stored as gravitational potential energy of body कल यह काम किया था, आज हम यह करना है, जिस point पर लेकर आ रहा हूं, पटेंशल कितना है तो आज मुझे क्या discuss करना है, एक body है मेरे पास, जिसका field है, उसके अंदर कोई point है उस point पर potential कितना है, वो discuss करना है मुझे आज, तो क्या discuss करना है, gravitational potential की बात करनी है gravitational potential की बात करनी है, बचाजे, किसकी बात करनी है gravitational potential की बात करनी है, राइट बटा, यह discuss करना है यहां पर इस point के ओपर potential निकालना है यह पॉइंट कहा है एक दिस्टेंस आर फ्रॉम पॉइंट है वट इस एक युनिट मास लेकर आओ इंफिनिटी से यहां तक जो काम करना पड़ेगा अगर युनिट मास नहीं मिला आपको जनल मास मिल रहा है तो उसको उठालो बाद में उस वर्क से डिवाइड कर दो तो वह वैए इस पोटेंशल पोंट और वह कंच ग्रेविटेशनल पोटेंशल अटेप्ट ग्रेविटेशनल पोटेंशल अटेप्वोइंट और वह पोईंट कहा है इस बॉडी के फिल्ड में in the field of a body और अगर आप ये line line दिखोगे तब भी चलाएगा क्योंकि ये understood है जब आप potential की बात कर रहे हो किसी point के ओपर तो वो point field में ही होगा अगर लेहना चाहते हो लेहना तो उसमें को दिक्कत नहीं है field of a body is defined as is defined as amount of work done amount of work done in bringing a unit mass from infinity to that point जहां निकालना भी है तो माल लो मैंने काम किया और w काम किया भी मैंने लेकिन मुझे टेस्ट मास मिला था पॉइंट मास नहीं मिला तो तो इस definition V is equal to W by M not this is definition कोई रवट हो अच्छा this is your definition basic definition of potential it means जो potential है that is a scalar quantity क्योंकि work done product mass आ रहा रहा है W यह है this is work done for advance अजी बटा it is a scalar quantity then यह क्या बनगे आपकी scalar quantity बन गई है देख लो कोई डाउट हो इसका एक और definition भी है जो हम numerical में उसकरते है वह क्या कहता है कि आप बाडी को पॉइंट यह से पॉइंट भी पर लेकर गए अब अब इस से मत कन्फूज होना कि पॉइंट यह कहां है यहां है दोंट गेट कन्फूज दोपाइंट का दिफरेंस है तो वट इस एसे भी अब मैं लिख रहा हूं और यह बाडी इस टेकन फ्राम हां जी कहां से कहां तो वट इस फाइनल वाट भी तो वाट इस potential difference between two points VB minus VA is equal to potential energy at B minus potential energy at A. दोनों का potential energy difference divided by M not तो क्या ही वही नहीं है work done final potential energy minus initial potential energy change in configuration जो बाते हैं की थी मैंने महाँ पर चाहे ऐसे कर लो यह numerical में काम आता है यह this definition जो है numerical में काम आई यह definition यह वाली आपकी नीचे वाली को डाउट हो बच्चो तो अब यहां से मुझे दो चीज़ें पता लगी कि जो potential है एक तो वो scalar quantity है number two simply क्या करो कोई भी बड़ी उठा अब इसके यूनिट क्या हो जाएंगे यहां ले देते हैं यूनिट्स क्या हो जाएंगे इसके ऑंजी जूल पर केजी हो जाएंगे यहां से तो ठीक है बच्चा जी या फिर अर्ग पर ग्रैम हो जाएंगे अगर सीजे सिस्टम की बात करते हैं डामेंशन फामुला क्या होगा भी इसका डामेंशन फामुला क्या बन जाएगा वर्क है बटाजी वर्क इस M L 2 T minus 2 divided by M सॉल करके आ जाएगा L 2 T minus 2 सॉल करके यह आ जाएगा बचाजी अगर बटी को फिल्ड के अंदर पॉइंट A से पॉइंट B पर मूव करते हो तो पॉइंट A पर भी कुछ पटेंशल होगा पॉइंट B पर भी कुछ पटेंशल होगा पॉइंट डिफरेंस आ जाएगा जितनी उसकी पटेंशल नर्जी चीज़िए जोगी पने नमास तो यह डेफरेंशन मैंने कर नुमेरिकल में युज़ करूँगा मैं यह बेसिक डेफिनेशन है को बेसिक डेफिनेशन में को डाउट हो बच्चवाथ को चलें आगे अब इसका एक्सप्रेशन निकालते हैं होगा कितना ही क्योंकि मुझे तो काम करना है सारा मैथमेटिकल के नदर काम करना है नुमेरिकल में भी काम करना है एक्सप्रेशन निकालते हैं इसको एक्सप्रेशन फॉर ग्रेविटेशनल प्रेशनल expression for gravitational potential इसको निकालते हुए अब ठीक है लो जी क्या बताया था भी आपको एक ये body है जिसका mass m है ये point p है जहां मुझे निकालना है ये infinity है इसका distance ये r है वही इसका center o है work done in bringing a unit mass from infinity to point p this is the definition जब मैंने gravitational potential energy की बात की तब आप तभी भी ये का था मैंने कि हमें जब हम इस direction में आएंगे तो हमें work done की feel नहीं आती बिलकुल भी है हमें feel आती है कि हमने कोई काम नहीं की हाला कि all the हम काम कर रहे है यहां पर जो हर देफिरिशन जलता है यह understood है वो कि मुझे इसको without acceleration लेकर आना है यहां सही है without acceleration without acceleration लेकर आना है मुझे point को यहां से है तो अपने आप भागेगा तो काम तो मुझे करना बढ़ेगा लेकिन वो feel मुझे नहीं आती तो मैं क्या करों को पहले इसको P to infinity वर्गडर निगाल दूँगा उसको reverse कर देंगे ठीक है जी लो जी जब हम P to infinity यह आ रहे हैं तो रास्ते में कोई point एक A आएगा बचाजी और कोई point यह B भी आएगा इस point A का distance suppose कर लो यहां से X है this is your X और यह जो AB है इसको suppose कर लो यह DX है यह point A है यह point B है this is point B this is distance R यह distance X है यह point O है यह point M है ठीक है बच्चाजी clear हो रही है figure आपको थोड़े मैंने symbol बढ़े कें ताक कि नजर आ जाए आपको force gravitational force G capital M unit mass ला रहे हो into one by X square कहा होगी along AO होगी इदर कोगी unit mass के ओपर force AO कोई राउट हो बचाए what is work done by internal means gravitational force work done by dw internal बरावर है क्या हो जाएगा अगर मैं उसको A से भी move कर रहाँ F dot D X अगर मैं उसको A to B move कर रहाँ कुछ राउट हो बच्चो work done external internal minus F dot D X ये बाते हैं सारी मैंने पड़ी हुई अब ठीक है जी मुझे तो कहां से लेकर कहां तक काम करना है P से लेकर infinity means R to infinity काम करना है minus F dot D X right is equal to minus भार आगी this is your R to infinity आगया what is F अब देहां से देखो F मैंने गा था along कहां है A हो है तो मेरी फो इस ये तो मैनस भार आग इसको छोड़ तो ये तो भार आगया अब F कहा है मेरा अंदर को है उदर को दोनों एंगल कितना 180 degree या ऐसे करो minus capital G capital M into one दो तरीके करने के दोनों कर रहा हूं मैं into one by x square ठीक है जी अब कहां आए ये अब तो माइनस हैं लगा दी मैने उदर को आ जाएगा ये उदर को क्या है ये x cap dx अब ये x cap और dx तो सेम डारक्शन में है हाँ जी बचा जी x cap ये उदर क्यों x cap जो डिस्टन्स था position vector is along that direction position हमेशा कहां से ड्रॉप करते हैं starting point से उदर को आ गया x cap dx यह आप चाहो तो r cap भी कर सकते हो direction direction की बात कर रहा हूं r cap dx दोनों सेम डारक्शन में हैं तो जब दोनों सेम डारक्शन में हैं वह तो मैंने रैसे कि आपके चलो 2 step कर लो कोई दिक्कत नहीं है यह क्या बन जाएगा r to infinity capital G capital M into 1 खत्म कर दिया मैंने x square dx कोई डाउट हो बचा पूरे में को डाउट हो आपको पावर में कैड करते हैं तो minus 2 plus 1 divided by यह 2 step ही कर देता हूँ ताकि कहीं फिर आप उस समय दिक्कत ना हो लो जी x raise to minus 2 plus 1 divided by minus 2 plus 1 limit r to infinity is equal to gm minus 1 by x r to infinity is equal to gm minus 1 by infinity plus 1 by r to what will be well done क्या जाएगा भई यहां लिख लें कहां लिखें इधर लिख लेते हैं तो what is work done w external gm by r लेकिन मैं कहां गया हूँ यह p to infinity about done है what is work done from infinity to p work done from infinity to p minus हो जाएगा उसको क्या बोला आपने potential बोला है कोई डाउट हो बच्छा जी आपको कोई डाउट हो कि जब आप infinity to p move करते तो कोई फिल नहीं आती आपको तो मैंने आपको लेकिन आपकी books में mostly books के अंदर infinity to p वाला किया वह है तो उसमें मुझे confusion डाता है मैंने कहां चला गया मेरा यह वह मैंने आपको clear करके मैं ऐसे करता हूं क्योंकि gravitational force is conservative force work done against or by conservative forces over a closed path is always a zero अब यहां पर मैं क्या कर रहा हूं यह क्या है work done जब मैंने external पहले मैंने निकाला work done by gravitational force उसको फिर कर दिया external agent से करा दिया मैंने तो चाहे आप forces से करवाओ चाहे आप force के against काम करो दून ही cases में क्या होता है work done zero होता और closed path तो मैंने work done against वाला formula लगा दिया है यहां पर वाला formula था तो उससे मैंने calculate करती है कोई doubt हो चले आगे next is relation between हां जी gravitational potential and gravitational field intensity यह काम करना वही आपने potential निकाल दिया और fullness जी पहले निकाल करा हूं second या third lecture था मेरे खाल से मेरा closed यह point है इसके field में दो point है एक point यह a है बच्चा जी और एक point यह b है बच्चा जी इन दोनों के बीच का gap कितना है dr है suppose कर लीजिए मैंने क्या किया एक यूनिट मास को a to b move किया what is work done by internal force work done internal कर दो पढ़कर आया सारी चीज़ें वो f.dr होगा बिटा जी f.dr कोई डॉट उसके बढ़ा लेकिन मैंने कहा है यूनिट मास अगर मास यूनिट हो तो हम पढ़कर आये है field बराबर force हो जाती है क्योंकि what is e f by m what is e f by m अगर m1 हो जाये तो e बराबर f होती है यह मैं पढ़कर आया हूं पहले पीछे यह पढ़कर आया हूं सारी बाते तो what is work done by internal force e.dr ठीक हो गया what is work done by external force minus e.dr कोई राउट हो बच्चा जी अभी तो कहें आपने work done by external force कितना होता है potential difference minus e.dr लेकिन थोड़ी दर मैंने basic definition में भी कहा था कि अगर आपने किसी point charge को point sorry point mass को a to b move करना है तो मैंने कहा था a से b अगर गए हो तो vb minus va is equal to ub minus u a by m not आज आप a to b गए हो तो दिस is vb minus va तो छोटा था मैंने सको dv रहे दिया यह वही तो बवर्टन a to b वाल वाल वर्टन तो यह तो यह तो यह तो बवर्टन आज मेरा मास यूनिट है आज मास मेरा यूनिट है कोई राउट वच्च तो यह दोनों में रिलेशन आगया अब इस शेप को नहीं मैंने नुमेरिकल में एक शेप यूज़ करनी है इन वेक्टर फॉर्म वाट विल बी यूर ई वेक्टर क्या होगा बच्चा जी इसको उदर करता हूं है क्योंकि तरफ और करने इदर करता है इन वेक्टर फॉर्म वट विल बी यूर ई वेक्टर बराबर है i-cap ex i-cap e x plus j-cap e-y plus k-cap e-z यहीं बनेगा बच्चा जी and what will be dr-vektor वो क्या होगा i-cap dx plus j-cap dy plus k-cap d-z यहीं बनेगा बच्चा जी what is e dot dr हंजी क्या बन जाएगा ex dx plus ey dy plus ez dz इसका मतलब यहाँ से 3 component आगे है इसके 3 component आगे है तो what will be your अब इसको रब कर रहा हूँ भी मैं इसकी जूरत नहीं है मुझे what will be your इसका मतलब इसको पूट कर लो पहले dv is equal to minus sign के साथ ex dx plus ey dy plus ez dz with negative sign so what is ex minus dvx dv by dvx what will be ey minus dv by dy what will be ez minus dv by dz it means e vector is equal to minus dv by dr और साफ में क्या आएगा r vector आएगा r caps direction wise बात किये कि अलग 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 direction में along x axis ये x बन जाएगा along y axis ये y बन जाएगा along z axis ये z बन जाएगा books में normally हम क्या कर देते है books में यहीं से shortcut मार देते हैं लेकि मैंने आपको detail समझाया है books में क्या करते हैं इसको तो dv by dr इदर ले आते हैं जब dr नीचे आया है तो साथ में यहां पर एक r cap लगा देते हैं is equal to minus e और e is equal to minus dv by dr और r cap books में ऐसे भी लिखा हुआ है कोई गलत नहीं है वो मैंने उसको आपको detail में करके बता दिया उसने direct करके बता दिया यह शेप मुझे यूज करने है नमेरिकल के लिए कोई डाउटो बच्छा है चले आगे लोजी नमेरिकल्स करते है मेरे पास एक फिल्ड है विच वेरी इस लाग डिस मीज अलोग एक सब्सक्राइब कर रहा है कहता है potential at infinity कितना 0 है infinity जागे potential 0 find potential at x is equal to a potential at infinity is equal to 0 potential at x is equal to a पर निकालो विएक्स निकालना है वे विएक्स सॉरी at x is equal to a निकालना मुझे potential यह निकालना है question समझ आ रहा है एक field वेरी कर रहा है e is equal to k by x square i cap k constant है x आपकी वेरीबल है v infinity 0 है potential at infinity 0 find potential at x is equal to a potential मुझे निकालना है ठीक है बच्चा जी अभी कहा है मैंने e vector is equal sorry dv is equal to minus e dot dr अभी मैं कहकर हटाऊं just minus e dot dr ठीक है जी सिर्फ x axis है तो क्या चलेगा यह minus e x dx चलेगा क्योंकि y और j तहीं नहीं आपर j और k तहीं नहीं आपर अगर मैं इसको expand करूंगा प्लस e y d y plus e z d z अब आपके d y d z तो हैं लेकिन आपके पास यहां पर सिर्फ x है तो differentiation आए गाए नहीं का तो जिरो हो जाएगा तो वाट विल बी और dv minus sorry minus e x dx कोई डाउटो बच्चा है क्लो जी माइनस लिमिट कहा रहा हो infinity to a की बात infinity पे मुझे पता है a पे निकालना है what is e x कितना है k by x square dx is equal to minus k भी भार ले लो minus k भार ले लिया यह बन गया x raise to minus 2 plus 1 divided by minus 2 plus 1 limit infinity to a ठीक है बचा जी लो जी ती बन जाएगा minus k minus 1 by x ठीक है जी infinity to a यह बन जाएगा solve करके देखो प्लस का भार आ जाएगा तो k भार आ गया प्लस का अब प्लस आ जाएगा अंदर 1 by a minus 1 by infinity solve करके k by a आपका potential आ जाएगा कोई डाउट हो इलेक्ट्रिक फिल्ड वेरीज सड़्ी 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 ग्रेविटेशनल फिल्ड वेरीज एज के वाई i-cap, potential at infinity 0 है, potential at x is equal to यह निकालना है, यह दिया वाई यह निकालना है, तो मैंने का यह दिया वाई यह निकालना है, कोई रोटो बच्चा, चलें आगे, next question देखो, एक जो field है, that way is, k1 by x cube, i-cap, k2 by y square, j-cap, एक point है, 2a, 3a, यहाँ potential v-naught है, और 4a, 5a पर बढ़े potential निकालना है, यहाँ potential आज वो दे रहा है, मुझे उसकी value दे रहा है, v-naught, यह value दे रहा है, बढ़े potential की, v-naught, इस point पर, at point potential है, find at, इस पर निकालना है, ठीक है, बच्चा जी, तो what is my, by definition, dv is equal to minus e dot, पहले definition लिख देते हैं, what is dv, minus e dot dr, this is your minus e x dx, plus e y dy, दो चलेगे बटाजी आज, क्योंकि x और y दोनों component है, तो what is integration, v, v-naught से v चलना भी मुझे, अंदर dv आ जाएगा, is equal to minus, हाँ जी, integration पहले चलना है, पहले x की बात करूँगा, मैं x में कहां, 2a से 4a है, 2a से 4a है, what is e x, k1 by x cube dx, minus e y, k2 by y square dm, वो चलना मैंने 3a से 5a तक, कोई राउट वच्चा जी, इसके अंदर, पहले आपको, क्योंकि पहले तो मैंने, अपने जो statement है, उसको अपनी mathematical shape में fit किया है, सबसे पहले तो मैंने, कोई राउट है यहाँ तक आपको, यह dv का v बन जाएगा, v not to to v, minus, क्या बन जाएगा जी, k1 बाहर आ जाएगा, k1 बाहर आ गया, x raise to minus 3 plus 1, divided by minus 3 plus 1, यह 2a से लेकर 4a तक, minus, minus, k2 बाहर आ गया, y raise to minus 2 plus 1, divided by minus 2 plus 1, यह बन जाएगा, 3a से 5a तक, कोई राउट हो बच्चाजी है, next step, v minus v not, यह minus 2 आएगे, ठीक हैं और यह minus अलड़ी बाहर है, तो यह, उसको minus को छेड़ता नहीं में है, क्या बन जाएगा यह, 1 by 2x square, देख लो, चेक कर लो, minus adjust कर दी है रस मैंने, 2 नीचे रखा, x square, कहां है जी यह, 2a to 4a, यह भी plus 2 हो जाएगा, लेकि भी 1 ही बाहर आएगा, 1 by y, 3a to 5a, ठीक है बाटा, यह 2a को उपर वाले का, यह यहां लग दिया मैंने, कोई राउक दो बच्चा, अब, k1, पहले 4a put करूँगा, तो यह 4 for the 16, into 2, 1 by 32 a's के राजाएगा, minus, जब 2 put हुँआ, 2 by 4, 4 to the 8, minus 1 by 8 a's के राजाएगा, हाँ जी, पहले पुट करूँगा, 4a, x को पुट किया, 4a, तो यह 16 a's के राइंटू, 32 a's के, माइनस, जब 2 पुट किया, तो 4 a's के राइंटू, 8 a's के, प्लस की टू, ब्रेकेट बिगिन, पहले 1 by 5 a, minus 1 by 3 a, यह बनेगा बच्चा जी, तो वट इस, v minus, v naught, हाँ जी, k1, पहले k1 आएगा, 32 a's के राजाएगा, हाँ जी, क्या आएगा, 1 minus 4, plus k2, क्या जाएगा, यह 3 minus 5, 3 minus 5 by 15 a, तो यह minus 3 k1 by, 32 a's केर, minus 2 k2 by 15 a, यह जी, v minus v naught, आपको चाहिए, पतेंशल एट पुट, अब तो वट इस, v naught minus, ठीक है जी, ब्रेकेट बिगिन, 3 k1 by 32 a square, जमा, 2 k2 by 15 a, तो यह पोटेंशल एट पॉइंट पॉइंट 3 a, sorry 4 a, 5 a, कोई डाउट हो, यह सिंपल डेफिनिशन पहले, पहरे मेरे मेरे किया, मैंने सिंगल एक, जिसमें फर्स्ट नमारी सी, ex, dx, अगले में 2 आगिये, तो दोनों को कैसे यूज़ करना है, 3 होगी तो 3 यूज़ कर दूँगा, क्या दिक्कात है मेरे को, तो this is potential, अलगलग solve किया, sorry, यहां से फिर इदर आ गया, ठीक है बटा, यह मेरा question था, यहां से शुरू किया, इदर आ गया, good out to the job को, देख लो उसको, चले आगे, next देखो, next question देखो बटा, अभी तो मैंने किया, और field से potential निखाला, अब वो क्या जा रहा है, gradiential potential is given as, kx upon x square plus a square, एक field distribution के अंदर, यह potential है वही, kx upon x square plus a square, find, find field at x is equal to a, and at x is equal to 2a, बिल्कुल उल्टा गाम करना है, जब मैं field से potential निखाल सकता हूँ, तो मुझे potential से field निकालना भी आना चाहिए, what is my definition, e vector is equal to, हां जी, क्या था, minus i cap, curly v by curly x, plus j cap, curly v by curl, curly कर रहे हैं डीवी करो एक ही बाता हूँ, actually क्या होता है, कि चलो अभी आप डीवी करो, अभी वे उस ज़्यादा detail में नहीं घुजना चाहरा है, अभी आप डीवी से काम चला सकते हूँ, dv by dx, plus, dv by dy j cap, plus, dv by dz, k cap, कोई डाउट हो बचाहरा है, कोई डाउट हो, हां जी, आपके पास सिरफ x वाली variation है, so what will be your field, minus, d by dx, किसी ज़्यादा का, kx upon x square, plus a square, ठीक है, और साथ में, i cap, कोई डाउट हो बचो यहां तक, अब पहले इसको अलग से, differentiate करके, फिर पुट कर देंगे बीच में, तो लो, what is, d by dx, kx upon x square, plus a square, is equal to, हां जी, क्या rule है, u by v formula, पहले नीचे वाले का, square करो, इसको उपर, as it is, तो 1 आ जाएगा, minus, उपर वाले को, as it is लिखो, इसका differentiation करो, क्या आएगा, 2x आएगा, क्योंकि, x square का, क्या आजाएगा, 2x a square का, तो 0 हो जाएगा, कोई डाउट हो बचो, solve करें इसको, x square, plus a square, minus 2x square, upon x square, अभी k रहे गया, मेरे से गलती से, k रहे गया, k बाहर constant आ जाएगा, और k को तुम्हें, यहां लिख लेता हूँ, क्योंकि, k तो constant है मेरे पास, k को तुम्हें, यहां लिख लेता हूँ, क्योंकि, राउट हो बच्चा, यह इस सारे का, result solve करके, यह आ गया, a square minus x square, upon x square, plus a square whole square, with k, कोई राउट हो बच्चा है, कोई राउट हो बच्चा जी, ठीक है, चलें आगे, put करें, तो what is e, minus, क्या आ गया जी, k a square minus x square, upon x square, plus a square whole square, i cap, और यह आ जाएगा, पहले कहा रहा है, वो at x is equal to a के उपर, x a put करता हूँ, तो 0 आ रहा है यह, तो what is, यहां लेख देता हूँ भई मैं, what is e, कहां पर भई, at x is equal to a पर क्या आ रहा है, 0 आ रहा है, at x is equal to 2 a के उपर, at, हां जी कितना आ जाएगा बच्चा जी, देख लो 2 a के उपर, यह बन जाएगा, minus 4 a square, उपर पहले, पहले चलो अलग-अलग solve करते हैं, minus k, a square, minus 4 a square, divided by, x k कितना बन जाएगा, 4 a square, plus a square whole square, i cap, ठीक है जी, यह सारा bracket related term है, ध्यान रखना, अब यह minus थाएगा, उपर से minus minus plus कर दो, k, कितना बन जाएगा, 3 a square, नीचे 4 plus 5, 5 a square का a square, 25 a raised to 4, i cap, यह बन जाएगा, 3 k by 25 a square i cap, this is your field at, x is equal to, 2 a, वेक्टर रहेगा रहेगा, कोई राउट हो बच्च, पहले दोन वेरिकल में मैंने क्या किया, field से potential निकाला, इस में मुझे का, यह potential दिया हुआ है, distribution of field है, potential दिया हुआ है, find field at x is equal to a, and field at x is equal to 2 a, मैंने का भी, यह formula होता है मेरा, अभी तक मैं पीछे में क्या करता था, dv बराबर e dot dr करता था, वहां field को integrate करता था, यहां मैंने field को क्या, potential को क्या क्या, कि इसको अलग से solve कर लेते हैं, यह मैंने क्या d by dx of whole thing, पहले मीचे लेका square आता, u by v formula लगा दिया बेटा जी मैंने, उपर as it is, अलग जाएगा यह, उपर यह x था, k बाहर आ गया था, k बाहर आ गया था, x का बन बन गया, minus sign, अब x as it is रहेगा, इसका 2x बन जाएगा, तो यह आ गया solve करके, x square plus a square minus 2x square, और a square minus x square by this thing, यह मेरे पर field आ गया, मैंने इसको यहाँ put कर लिया, यह put कर लिया देखो, अब at x is equal to a पे निकाला, तो x a पे तो यह 0 हो रहा है, और b पे आपका field निकाल दिया, कोई router बच्चा आ पको, चलें आगे, और यहाँ पर भी हो आगा, 3 a square, a square कट यह था, तो lी चे 25 आ गया था, ठीका झारे रिक 25 पाच्च्च्च्च्च स, इसघ्रे टेशनल पोटेंशियल, और वावव़वर्म सर्क्लर रिंग, युनिफ्म, यह काम करना है भई ठीक है जी माल एक रिंग है जिसका मास M है रेडियस R है बच्छा मास M है और रेडियस R है means यह R दिया हुआ है और मास मैंने बाहर निकल दिया मैंने at any point P on X's at a distance R के ओपर potential निकालना है भई यह काम करना है मुझे this work I have to do यह काम करना है बच्छा मुझे ठीक है यह काम करना मुझे अब क्या करें पहले इसके छोड़ो से चोटा से ऐलिमेंट सबोस कर लो DL यह सबोस कर लिए मैंने DL इस ऐलिमेंट का मास निकाल लो अब मैंने का पूरे रिंग का मास कितना है म मास पर यूनिट लेंथ मास पर यूनिट लेंथ क्या बन जाए या बच्च जी म अपान टू पाइ यॉर इंट लियू ये मास आ गया वह छोटे से पोर्षन का अब इस चोटे से पोर्षन का परेंशल कितना हो गए यह आपे इसका डिस देखो कितना बनता है भी, यह distance z माल लिया मैंने है, तो what is dv potential, gm by r होता है, तो मेरे case में यह g dm by z बन जाएगा, dm की value put कर दो, तो चलो यहां put कर दो, minus g dm is your, यह m upon 2 pi r into dl divided by z, so what is small potential कितना आगया बच्चा जी, minus gm upon 2 pi r into z into dl आगया, अब यहां से देखो बच्चो, यहां ध्यान से देखो, पहली बात, मैंने कहा एक circular ring है, यह उसकी axis है, नीचे को बनाई axis उपर ring है, यह distance z periphery के हमेशा fix रहेंगे, change नहीं होंगे बिल्कुल भी ring के लिए, gconcent mconcentre variable सिरफ यह है, अगर मुझे due to whole ring निकालना है, सिरफ यही integrable है, तो due to whole ring, what is, minus gm upon 2 pi r into z, 0 to 2 pi r dl, solve कर के आजाएगा, यह, minus gm upon 2 pi r z, dl कहले बन जाएगा, बच्चाजी, limit 0 to 2 pi r, limit 0 to 2 pi r, ठीक है बच्चाजी, यह बन जाएगा, minus gm upon 2 pi r into z, into upper limit minus 0, solve कर के आजाएगा, minus gm upon z आजाएगा, this is the potential due to whole ring, तो minus gm upon, what is z, check करो भी z कहा है यह, capital r square plus small r square का अंडूट नहीं है, so this is your capital r square plus small r square under the root, अभी मैंने आपको यह भी कहा है, कि जो e है, वो minus dv by dr होता है, बच्चाजी, यह मैंने कहा है अभी आपको, यह प्रूब करके दिखाना पड़ेगा मुझे, लो जी, तो what is e, तो what is e, क्या बन जाएगा जी, minus d by dr of किस्चीज का, minus gm upon r square plus r square under the root, यह सौल करके आजएगा, gm बाहर आजएगा बच्चाजी, तो d by dr of capital r square plus small r square, raise to 1 by 2, यही बन जाएगा बच्चाजी, सौल करने के बाद, तो solve करना भी होजे, तो is equal to gm, कैसे सौल करते हैं, power पहले नीचे आजाती है, 1 by 2 नीचे आगया, capital r square plus small r की power एक कम होगी, ठीक है जी, sorry, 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 minus 1 by 2 बने, इद्दू step, जगा space कम है, क्योंकि वैसी बनेशन मा लिख चको हूँ है, due to small, तो what is e, minus d by dr, ठीक है जी, sorry, sorry, इसके बाद आ रहा हूँ है, तो this is gm बाहर आगया, d by dr, capital r square plus small r square raise to minus 1 by 2, capital G, capital M, कैसे differentiation करते हैं, power नीचे आ जाती हैं बटा जी पहले, फिर r square plus r square power एक कम करेंगे, minus 3 by 2 बन जाएगा, into अंदर वाले का differentiation 2 r आ जाएगा, साथ में, कोई डाउट हो, 2 से 2 cancel हो गया, minus gm r, upon r square plus r square raise to, 3 by 2, is equal to minus gm upon, r square plus r square, इसमें से आधा निकाल लिया, अब देखो जी, ये angle बनाया है मैंने theta, what is based upon hyperneuse, cos theta होता है, cos theta, ये magnitude आ गया भाई उसका, अब direction लगा दो, तो what is e vector, is equal to capital G, capital M, upon capital r square, upon small r square, cos theta along, कहां हो जेगी ये, p o, चलीगे, side minus gm, अब चेक कर लो, क्योंकि हम सारा काम ये दर को कर रहे थे, है ये दर को, reaction एड़्जस्टों की मैंने से निवाली, यही आप थियोरी में बढ़कर रहे हो, जो आपने गरिशन फील्ड इंडेंस निकाली थी, ये लगाते थे तो long p o, ये अगर along r k उदर को निकाल नहीं है, ये कुई दिक्कत नहीं है, अगर along r k निकाल नहीं है, तो यह फिर बाइनस रखा रहे हैं, तो यह understood है कि यह उदर को है, यह understood कि उदर को है, understood है यह, पुई रोटो बच्चो, चलें आगे, next देखो, next is, gravitation potential on axis of a uniform circular disk निकालना है भी मुझे अब, ठीक है जी, disk की बात करनी है, got it, disk की बात करनी है, मैंने काहा है कि जो v ring अभी निकाल कराए हो, minus gm by z, अभी z वरा सब बताऊंगा क्या थे यह, आज मैंने का, मान लो ये मेरे पास एक uniform circular disk है, इसके center से, इस point p पर निकालना है, इसका mass m है, और radius इसकी r है, ये distance r है, यहाँ निकालना है, point p पर निकालना है, कहता है क्या करें, कहता है क्या ये disk, छोटे छोटे, ring की नहीं बनी, ring, ring, कहता है एक ring suppose कर लो, बस, ring की निकालना है आती है हमारे को, ये ring suppose कर लिया मैंने, ये ring suppose कर लिया, ये ring, जिसका radius d a है, और thickness इसकी d a है, ये radius a है, thickness को मैं यहाँ दिखा देता हूँ, अलग से, ये d a, thickness d a है वही, इसके ring की है, कहते है, what is mass per unit area of disk, mass per unit, area of disk, कितना है भई, m upon pi r square, area of ring suppose कितना बनेगा, area of ring, जो suppose किया है, चेक कर लो, 2 pi a उसका circumference है, और d a उसकी थिकने से, तो ये उसका area बने गया, what is mass of ring, क्या बन जाएगा बच्चा जी, mass of ring, उसको d m से denote कर रहा हूँ, m upon pi r square, into 2 pi a d a, तो what is mass of ring, यहाँ लग देता हूँ, d m, 2 m upon r square, ठीक है जी, a d a, इसलिए या लिखा, अगर यह रब करना पढ़ गया, मुझे तो कोई जूरत नहीं है, यह ring का mass है, ring, यह ring का mass आ गया, अब उस ring से, वही distance z, यही तो distance z था, ring का potential, तो उसको नाम देना है, मुझे d v, minus g, मेरे case में आज हो जाएगा, यह d m, by z, d m मेरा यह रहा, minus g, 2 m by r square, a d a, whole divided by z, तो what is my d v, minus 2 g m, by r square, into z, into a d a, चेक कर लो, उस पूरे ring के लिए, जो z है, अब z की विल्क, क्यों कि, अब आज क्या होगा, मेरा बटा, जैसे से ring बड़ेगा, z change होता रहेगा, तो z को आज मैं यहां ला रहा हूँ, what is my z, r square, plus a square, under the root, चेक कर लो, यह this is your z, चेक कर लो, क्यों कि, जैसे से उपर जाऊंगा, a भी बड़ेगा, और z भी change होगा, तो z को मैं, a की formula है, r तो मेरा constant है, बस, लो जी, what is due to whole disk, minus 2 gm, by r square limit, 0 to r, a d a by, r square, plus a square, अब मुझे, इस integration को, calculate करना है, मैंने कहा, कि क्या करो आप, a square, r square को, t square पुट कर लो, तो यहां से, 2 a d a, plus 0 बराबर है, 2 t dt आ जाएगा बेटा जी, यहां से, यहां से, यह बन गया, अब पुट करो, तो integration, a d a, by r square, plus a square, under the root, is equal to, t dt, by t, is equal to dt, is equal to t, आ जाएगा, is equal to, r square, plus a square, under the root, आ जाएगा, check कर लोगे, means, यह से, सारे का integration, यह बन जाएगा, बस, अब क्या रहेगा, मेरे लिए, purpose, वाल्व होगे, मैं अब इसको, रब कर लेता हूँ, मेरे लोगे, so what is the potential, minus 2 gm, by r square, वो सारी value आगे, आपके पास, r square, plus a square, under the root, limit, zero to r, क्योंकि, यह r value किसकी है, एक ही है, चेक कर, ध्यान रखना बटा जी, माइनस टी, gm by r square, bracket begin, r square, plus capital r square, minus r आजाएगा, क्योंकि, जब वो, zero हो जाएगा, तो यह, under the root, r आजाएगा, this is your potential, कोई router बचा, अब मुझे, प्रूव करना है, क्या यह field के बराबर, जो निकाल कर आए हो, पीछे, differentiate कर लेते हैं, low g, low g, what is e minus dv by dr, minus dv by dr, minus d by dr, किसका बई, minus 2 gm by r square, bracket के अंदर, r square plus r square, minus small r, ठीक है जी, this is equal to, 2 gm by r square, ठीक है, इसका differentiation, क्या है बड़ा, फेली power नीचे आजाएंगी, r square plus r square, raise to power 1, minus 1 by 2 हो जाएंगी, और minus 1 हो जाएगा, कोई router बचा जी, sorry, sorry, एक step हो रहाएगा, इसका into 2 r आएगा, और minus 1 हो जाएगा, कोई router बचा जी, पहले, ये minus 1 plus 5 के बाहर आगे, इसको differentiate कर रहा हो, अब ये दो दर में, एक येवले डर में, एक येवले डर में, इसका तो 1 आगया सीदह है, इसका power नीचे आती है पहले, फिर पावर एक कम हो जाती है, और अंदर वाले का differentiation आता है, so this is 2 gm by r square, अराम से कट देते हैं, r upon r square plus capital r square under the root, minus 1, ठीक है जी, minus common ले लो, minus 2 gm by r square bracket begin 1 minus, ये खेट राएगा, चेक कर लो ये, जब ये पूरे disk बन जाएगी, तो इस समय याद आपको नीचे से मिलाया था मैंने, और इस एंगल को alpha लिखा हुआ है, वही आगया field, उपर vector लगा दो, positive negative sign खतम हो जाएगी, 1 minus cos alpha, along कहा जाएगा, along po आजाएगा, कोई राउट बच्चो, चलें आगे, next is gravitational potential, due to a spherical shell, ठीक है बच्चा जी, हमने पहले किया ring के लिए, फिर किया disk के लिए, अब कर रहे है, spherical shell के लिए, लो जी, ये आपके पास, spherical shell है बच्चा, ये spherical shell है, मुझे point P पर, क्या बताना है, इसका potential बताना है, point P पर इसका potential बताना है, ये point suppose O है, वही distance ये R है, जैसे पहले मानता है, उमें ring और disc के case में, वो कहता है, इसके छोटे छोटे क्या करो, slice कट करो, ऐसे करके, तो मैंने slice कट किया, ये slice है कट किया, राइट बच्चा जी, ये cut कर दिया, एक slice, जिसका ये angle कितरा है बेटाजी, alpha है, तो what will be this portion, छोटा से जोट और ये angle उसका suppose D alpha है, क्योंकि दो side बनेंगी इसके अंदर, ये angle कितना है, D alpha है, तो ये portion आ जाएगा, R d alpha, कोई doubt हो, इसका mass M suppose कर लो, और radius इसकी R suppose कर लो, जैसे standard बानते हैं, क्योंकि कुछ तो मने हैं ना बेले इसका बच्चा जी, तो what is mass, per unit, area of shell, M upon 4 pi R square, कोई doubt हो बच्चा, mass, sorry, of rings supposed, जो ring supposed किया है, उसका mass कितना है, भई, is equal to, हाँ जी, सबसे पहले, what is, अब वो जो ring है, उसका circumference है, सबसे पहले, 2 pi R, 2 pi R कितना उसका, ये है, this is your R sin alpha, क्योंकि ये R है, ये angle alpha है, तो perpendicular क्या बन जाएगा, R sin alpha, R sin alpha, ये तो उसका circumference आगे, ये उसकी थिकने से ring की, क्योंकि slice cut की है, आपने, R D alpha, आपने गई, ये mass parent area है, तो ये mass of ring supposed आगया, चेक कर लो भी, इसको बना लेते हैं, इसको DM नाम दे देते हैं, DM, क्या बनेगा, चेक करो भई, सबसे पहले, देखो 2 pi, तो 2 रह जाएगा, और एक capital M, तो उतने नजर ही आ रहा है मेरे को, M by 2, R square cancel, sin alpha D alpha, कोई डाउटो बच्चो उसके नदर, तो जो मैंने ring suppose किया है, उसका mass यहां लिख लेता हूँ मैं, DM is equal to, M by 2 sin alpha D alpha आगया वाई, ये DM, जो ring का mass आ गया है, ठीक है जी, मेरे खाल से अब ये मेरे लिए, मतलब, I can rub it क्योंकि space बहुत चाहिए, I can rub it, ये चलो बाद में रब करते हैं इसको, What is a potential due to ring, potential, at a point, at a point, due to ring, ring की वज़े से कितना होता है ये मैं पढ़कर आए हूँ, अभी की, आभी दो किया आर्ट क्रिल मैंने, just 10-15 मिल पहले, d is equal to minus g dm by z होता है, और वहाँ z क्या है, वहाँ z इसको यहाँ से रब करना पड़ेगा, यह यहाँ नहीं लिख सकते, इसको इदर लिखेंगे, इदर लिखते हैं, What is a dm, my2 sin alpha d alpha, वहाँ बर यह z है आपका, this is your z, बस, चलें आगे, value put करें, तो यह बन जाएगा, minus, capital G, my2, sin alpha d alpha, रहे के z भी है भई, यह आगे, अच्छा जी, अब ध्याँ से दख़ो, इसको नाम देदो, एक triangle है, इसको नाम देदो, A, अब naming भी करनी पड़ेगे, और वो r sin alpha भी लिखना है, मुझे, so this is your r, d alpha, नाम इसका a है, इन triangle, a, o, p, ध्याँ से देखो, एक side o है, जिसकी value capital r है, एक side o, p है, जिसकी value small r है, एक side a, p, जिसकी value capital z है, sorry, small z है, और angle बन रहा है, किसमे capital r और small r में, तो what is cosine formula, कैसे लगाते हैं, z square बाराबर है, capital r square, plus small r square, into capital r, small r, cos of alpha, कुछ याद आ रहा है, vectors में पढ़ते हैं, हम लोग sine और cosine formula, चलें आगे, इसको differentiate करो, 2z dz is equal to capital r, आपने का constant a 0, small r constant a 0, minus 2 capital r, sin r, और cos alpha का, minus sin alpha d alpha, हाँ जी बच्चा जी, यहाँ से z dz आ जाएगा, capital r, small r, sin alpha, d alpha, देख लो, आता है मेरे पास, तो, यहाँ से, dz by capital r, small r, is equal to, sin alpha, d alpha by z, आ जाएगा, कोई doubt हो बच्चा, यहाँ तो, कोई doubt हो, so what will be dv, आराम से काम करते हैं, minus g, m by 2, यह तो, उसकी value आगी, dz, divided by capital r, small r, check कर लो, this is potential at point p, due to, ring supposed, जो ring supposed किया है, उसका potential है, यह, कोई doubt हो बच्चो, चलें आगे, अब space चाहिए, मुझे, उपर लिख रहा हूँ मैं, potential due to, ring at a point, इसको value पूट कर दें, तो यह पर बाकि इसको फिर solve करते हैं, इसकी value लिख लेते हैं, अपर कितने आगे solve करके, इसकी value ही आगे है, बच्चा solve करके, minus capital g, capital m, by 2, capital r, smaller, and 2 dz, check कर लो, चाहिए, यह value आई है, इसकी, इसको रब कर ले, अब तीन cases हैं, number one, point, lies outside, अगर point बाहर लाई करता है, भई तब क्या होगा, ध्यान से देखो मेरा बच्चा, point, अब जो, अब जो जैड है आपका, जैड, पहले यहाँ चोटा ring बनेगा, यहोगा, बड़ा रहेंगा, बेरेंगा, ऐसे चलते जलते है, जैड आपका, यहाँ तक मैक्सिम हो जाएगा, फिर कम आने चुरू आलेंट सोन, तो जैड आपका, यहाँ से शुरू होके, यहाँ तक जा रहा है, तो यहाँ कितना है, smaller minus capital R है, यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ के लिए smaller plus capital R हो जाएगा, यह क्या वेरी कर रहे है, जैड वेरीज, इफ पॉइंट लाइज आउटसाइड कमा, देन, द्वारा लेज़ेता हूं मैं इसको, देन, जैड वेरीज फ्राउम, देन, जैड वेरीज फ्राउम, आर माइनस capital R, टू स्मालर प्लस capital R, कोई डाउट हो कच्छो, देख लो जी, यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर स्मालर प्लस capital R, यहाँ पर स्मालर माइनस capital R, दो भी प्मेंट है, तो वाट इज वी, डू टू शेल, माइनस capital G, capital M, 2B बाहर, क्योंकि सारे ही constant है, चेक कर लो, तो आर माइनस capital R, टू आर प्लस capital R, ठीक है जी, तो इस वाल करके बनजएगा, माइनस capital G, capital M, टू स्मालर capital R, डीजेड का Z बन जाएगा, बच्छा जी, लिमिट आर माइनस capital R, टू आर प्लस capital R, स्मालर प्लस capital R, माइनस small R minus capital R, तो देखो जी, यह smaller अगड़ का, 2R आजेगा, तो आर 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 आर, तो वाट इस V, V outside, यहां लिख रहा हूँ, मैं, V outside, चेक कर लो, माइनस capital G, capital M, by 2 capital R, small R, into 2R, स्माल करके, माइनस capital G, capital M by R, कोई डाउट हो, क्योंकि 2R cancel, simply, the spherical shell can be considered as a point mass, जो डिसस है, निकाल दो प्राइंचल, यह तो फर्माल है, प्राइंचल एप्राइंचल, डूट प्राइंचल, प्राइंचल, लेकिन, इस, point lies on the surface, अगर यह surface, तो यहाँ, what is maximum value, capital R, V surface, कितना हो जाएगा, minus capital G, क्योंकि इस से कम value हो, होई नहीं सकती, ठीक होगे जी, चले, if a point lies inside, तब क्या होगा, इसको सारे को, रब करना बढ़ेगा, मुझे, लेकिन, मैं इसी को ठीक कर लेता हूँ, यह चलो, सारा रब कर देता हूँ, point lies inside, comma, then, Z varies from, हाँ जी, अब Z की variation देखनी, अभी मुझे कहां से कहां है, अगर point अंदर आ जाए, हाँ जी, तो कहां होगी, यह R है, तो capital R minus small R है यह, तो that is, capital R minus small R to, capital R plus small R, यह variation हो जाएगी उसके, हाँ जी, चेक कर लो इस बात को, एक point lies inside, वही मालो point लाई कर रहा है, आपका suppose कर लेता है, यहाँ लाई कर रहा है, तो what is maximum value, R plus capital R, capital R plus R, और यह value कितनी है, capital R minus small R है, यह value यहाँ से distance कितनी है, अंदर जा रहे हो ना, वही अंदर जा रहे हो, यहाँ से रहे हो, यहाँ तो capital R minus small R to, capital R plus small R, को डाउट जाएगी तो लोग वही आजाएगा फिर, तो what is V, minus capital G, two capital R smaller, तो capital R minus small R, two capital R plus small R, is that है, ठीक है बचा जी, राइट, तो यह बन जाएगा, minus capital G, capital M, two capital R smaller, bracket begin, यह बन जाएगा, R minus small R to, R plus R, तो minus capital G, capital M, two capital R smaller, capital R plus small R minus, capital R minus, तो यहाँ capital R cancel होगा, smaller, यहाँ पर क्या cancel होगा, capital R cancel होगा, क्या आगया, two R आगया, तो small R आगया, तो V inside, is equal to, minus capital G, capital M, by two capital R smaller, into two R minus capital G, capital M, by R, यह V inside आगी, मतलब, जो surface के उपर है, वो ही अंदर है, अंदर constant value, जो surface पर, वो ही अंदर है, बच्चा जी, देख लो, good out, उसके अंदर, देख लो, good out, उसके अंदर, चलें आगे, लोजी, अब मुझे इसकी ग्राफिकल विरिशन प्लाट करने है, ग्राफिकल, लोजी, suppose, यह small r is equal to capital r, अंदर तो यह value constant, अभी कितनी है, minus capital G, capital M by capital r, यह value हो गए, बाहर आओगे, तो 1 upon r से वेरिए करेगे, तो proportional to 1 by small r, हलाकि मैंने का, negative मुझे नीचे प्लाट करना चाहिए, लेकिन उपर समझाना, असान है मेरा बेटा, उपर समझना भी असान है, और सम्झाना भी असान है, this is the variation, 1 upon r, V proportional to 1 upon, मैं कहारो, मैं कहारो, वैसे मुझे यह नीचे प्लाट करना चाहिए, लेकिन उपर समझना भी असान है, सम्झाना भी असान है, तो कोई राउटो बच्चो आपको इसके अंदर, देख लो, कोई राउटो बच्चो, ठीक हो गया, चले आगे, अज़े बच्चो आपको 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 आ है solid sphere की लो जी इसमें क्या होगा बच्चा जी एक solid sphere है एक solid sphere है जिसका mass m है radius r है दो situation है point या तो बाहर लाई करेगा या on the surface या inside पहले बाहर की बात कर लेते हैं मैंने का यह point बाहर लाई करता है P वैसे ही इसका distance r है जैसे पहले काम करते हैं यह इसका बना हुआ है पहले एक शेल सब्सक्राइब कर लिए शेल के वारे मुझे पता है इसका mass बाहन लेते हैं तो वाट इस वी आउटसाइड डू टू शेल लिख रहा हूं तो डी वी आउटसाइड तो छोटी की बात कर रहा हूं बहले इस एकुल टू क्या होता है माइनस जी मास ओफ शेल डिवाइड़ दिस्टंस अफ़ पॉइंट केपिटल जी भी कॉंस्टेंट है स्मॉल आर भी किता फिक्स कर दिया पॉइंट यहां लगी कर रहा है मेरा अब अगर मैं वी आउटसाइड करूंगा तो वह क्या है बच्छा जी इंटिग्रेशन जी डीम भाई आर आएगा जी बाई आर मैंने का ओंस्ट है तो वह ट इस इंटिग्रेशन मास केपिटल मन जाएगा तो वह ट इस वी आउटसाइड माइनस जी एंब भाई आर कोई डाउट भचा वी सर्फिस के आ जाएगी बच्छा जी फिर आपकी जैसे पहले करते हैं माइनस जी एंब भाई आर यह सर्फिस पर आ जाएगी यहां तक तो कोई डिक्कत नहीं मुझे कोई डेंशन नहीं मुझे लो जी उपर लेग देता हूं फिर वी आउट इस एकुल टू माइनस GNYR और V सर्फिस इस एकुल टू माइनस G M by R यही बनेगी बच्छा जी फर ठीक है राइट ही बन जाएगी लो जी इसको रब कर लेते हैं बस अब इसको रब कर लेते हैं ठीक है जी लो जी अब पॉइंट ला रहे हैं अंदर अब पॉइंट अंदर ला रहे हैं क्योंकि इंसाइड और सर्फिस की बात तो हो गई बच्छा जी अब पॉइंट आएगा इंसाइड अगर इंसाइड की बात कर करते हैं सपोज कर लीजिए पॉइंट आपका यहां लाई करता है इसका डिस्टेस यहां से आर है ठीक है बच्छा अब एक तो यह शेडिए पोरिशन के अगर मैं बात करता हूं सींद्री इसका तुमाय सर्फेस करते हैं सर्फेस का निकालना आता है मुझे मुझे टेख लो इसको रबकर दो सारे को यह तो मुझे चाहिए değil यह अदो ओवर डिससोथ फिरिमांद इसको दूपर लिखे मैंने तु पहले है अब हम इसे की सबगाउद कर लाएटे है इसे मास आफ शेड़िड स्फियर उसको M डेश माल लेते है क्या आएगा बच्चा जी वो सारे का मास कितना है capital M है सारे का वॉल्यूम कितना है 4 by 3 pi r cube है जिसका निकालना है उसका 4 by 3 pi r cube है तो what is M डेश capital M r cube by r cube आगया बच्चा जी देख लो इस शेड़िड का मास इसके surface के उपर है तो एक तो भई ये है यहाँ पर minus capital G M डेश by small r सॉल्ल करके आज़ेगी minus capital G m r cube by small r r cube तो what is V1 minus capital G m smaller square एक तो भई ये potential है point P के उपर एक तो ये है अभी एक और है वो कौन सा है अगेन ये आपका एक solid sphere है अगेन ये आपका एक solid sphere है बच्चा जी और एक आपने का ये shaded portion वाला point P है ये point P यहाँ पर है इस point P को अब अंदर में आदे तो बटा मैं क्योंकि थोड़ा space बाहर चाहिए मजे इस इस point P ये distance R है ये ही है बच्चा जी देख लो अगर मैं इसको अब धहां से देखो इसको मैं अगर धहां से देखो फिर द्वारा धहां से देखो अगर मैं एक ये शेल बनाओ जिसकी radius Y है और उसका थिकनेस ये जो थिकनेस जो बनाई है मैने ये दीव है इस spherical shell के लिए वाई है बेटाजी वाई ये सारा वाई है और ये दीवाई है इस spherical shell के लिए पोईंट अंदर लाई करता है क्योंकि पाइट देखो नहों चलो यहां से कांट कर लेगी बात है इसके अंदर लाई करता है Spherical Shell के अंदर मैं बढ़कर आया हूं तो वाट इस Mass of this तो चलो क्या होता है Spherical Shell के अंदर उसको V2 नाम दे रहा हूं D V2 क्या हो जाएगा Minus G DM by Y यह बनेगा Minus G DM by Y कोई रोट बच्चा जे हां जी बच्चा जे स्फेरिकल शेल्ट के अंदर मैं कल वी जिए सुरी कल करो लास लेक्ट्र में ने किया है क्या चीज जी डीम भाई भाई मैंने का पहले निकालना सीख लिए रिंग का भी डिस्क का भी स्फेरिकल शेल्ट का फामूला ये था मेरे पास मुझे यहां से लेकर यहां तक सारे shells का add करने तो पहले dm निकालने what is dm 4 pi y square spherical shell का surface area है into dy volume बन जाएगा into density mass upon 4 by 3 pi r cube यह density है solve करके आजएगा 3 उपर चला जाएगा बेटा जी 3m और यह r cube 4 pi cancel हो जाएगा y square dy यह इसका mass है बई तो what is dv to put कर तो minus g dm यहागया 3m by r cube y square dy divided by y क्या बन जाएगा यह minus 3 gm by r cube y dy बन जाएगा चेक कर लो मुझे चाहिए यहाँ से लेकर यहाँ तक small r से capital r तक तो what is v2 minus 3 gm by r cube limit y to dy small r to capital r limits ने ध्यान नहीं बड़ा यह एक y उपर वाला है इसको यहाँ कर देता हूँ small r to capital r is equal to minus 3 gm by r cube bracket begin y square by 2 is small r to capital r ठीक है यही बनेगा तो क्या बन जाएगा यह minus 3 gm by r cube bracket begin capital r square by 2 minus small r square by 2 यह आपका v2 आ गया तो what is potential at point b यह वाला जमा यह वाला तो what is total potential v1 plus v2 हांच देखो यहाँ से क्या को मना सकता है सारों दोनों में से minus gm by r cube दोनों में से common आ सकता है minus gm by r cube दोनों में से common आ सकता है ठीक है जी यहाँ क्या बच जाएगा r square r square ठीक रोओ चेक कर लो डोट दोन रहागा अब वाद वी टू की बात कर रहो तो minus r चुका है common तो यह बन जाएगा plus 3 r square by 2 minus 3 r square by 2 चेक कर लो बच्चो gm by r cube common minus के साथ यहाँ से r square बच गया r square आ गया यहाँ से gm by r यह minus 3 अंदर जाएगा क्योंकि तो 3 r square by 2 minus 3 r square by 2 कोई डोट दो बच्चो और solve करके क्या जाएगा बटा जी यह r square by 2 है और यह minus है तो minus का r square by 2 2 बच्च अब माइनस का r square by 2 2 बहार आ सकता है अब कहां लिखें इसको मेरे खिल यह space extra था मेरा अब तो सारा काम कर लिया मैंने इसका अब तो बस v1 का मुझे पता है बस लो जी बस v1 तो यूज ही करना था मुझे हमापर लो जी वाट इस वी is equal to minus gm by r cube bracket begin 3 r square by 2 minus r square by 2 अब यह 2 भी काम कामन आ सकता है minus gm by 2 r cube 3 r square minus r square this is your potential due to solid sphere अब देखो जी इसको फिर तो मैंने का पहले एक तो इसका potential है वो मैंने ये निकाला फिर मैंने का उन shells का potential वो मैंने ये निकाला कोई डाउटो बच्च है इसके अंदर चले आगे अब मुझे इसकी variation plot करनी है ठीक है लो variation देखते हैं कैसे बनेगी मैं इसकी लो जी सबसे पहले मैंने क्या कहा ये आपका एक line plot की मैंने potential वाली बई तीन चीज़े हैं एक तो point outside है एक surface पे और एक center पे यहां से what will be v surface ये तो surface पे क्या आएगा पहले है कितना surface के ऊपर हां जी कितना बन जाएगा इसको क्या पूट करेंगे capital अब बूट कर दो surface के पर और गया करना आपने तो टू टू सुटू कड़ गया तो तो सेम होता है माइनस जी एम बाइस सर्फेस सब कहीं ही तो सालिट स्फेर का ठीक होगे ही लिखा उपर लिखा पर यहां से निकाल अब दो डोड़ों क्रॉस से कर रहा हूं मैं वाट इस वी सेंटर वी सेंटर के तरह बटा सेंटर प्यार जिरो हो जाएगा तो यह यह माइनस थी बाइफू जी हम भाया चेक कर लो अब वैसे तो हमें ग्राफ मैंने शेल्ट में भी ग्राफ ऊपर लॉड़के तो ग्राफ हमें नीचे बलड़कर क्यों यह नेगडिव वैल्यू है हम लेकिन में जुड़ बात करते हैं तो सेंटर में थी बाइटू है इसके 3Gm by r center के उपर है पहले फिर यह सरफेस पहुंचेगा center से यहां पर स्मॉलर अगूल केटल रह यहां पर यह ऐसे बेरी करेगा क्योंकि कम हो रहे है उसके बाद वन अपोन आर की वीरिशन है उसके बाद वन अपोन आर की वीरिशन इस दावेशन कूई राउटो बच्चा तो यहां पर माइनस जीए बाई आ रहा है कोई राउटो बच्छा जी यह विरिशन थोड़ी से स्टीप और यह फिर तो वन पोन आप रहा है कोई डाउटो दिस दो विरिशन हाला कि मैं फिर कहा रहा हूं यह गराब मुझे नीजे बनाना चाहिए उल्टा करके लेकिन मैंने मैंने इसको इनको मॉडले के बात कर लिए कोई डाउटो बच्छा आपके इसके अंदर है तो हमने पोटेंशियल ड्यू टू पहले पॉइंट चार्ज की बात की उसका एक्स्प्रेशन निकाला माइनस जी अब यार सिंपल आ गया था वो फिर हमने बात की उसके फिल्ड औ और पोटेंशियल में क्या रिलेशन है वो बातें कर ली हमने फिर हमने रिंग का डिस्क अच्छा देखो रिंग का यूज हुआ हर जगा डिस्का नियूज अभी तक आपका लेकिन चलो डिस्का मुझे पतानों चीए क्योंकि डिस्क आपके रिंग की बनी हुई है तो मैंन एक का मास है 16M और एक का मास है सिंपल एम एक का साइज है 2 है एक का साइज है A और इन दोनों के बीच का क्याप है बेटा जी 10A है राइट कहता है बिगर सार जो बड़े अला स्टार है इसकी सर्फेस एक बड़ी में यहां फैकना चाहता हूँ इसकी सर्फेस एक बड़ी में यहां फैकना चाहता हूँ तो जब फैक नहीं है तो प्रटेंशल तो है सांटर में सारा एक तो यह है कि यहां प्रटेंशल निकालो दोनों का यहां निकालो और फैक दो बिल्कुश सिंपल सी बात वर इसे मिनमम व्लासिट एक बड़ लगा तो प्रोजेक्ट ए बाड़ी बाड़ी ओफ मास स्मॉल एम फ्रॉम सर्फेस ओफ बिगर स्टार तो स्मॉलर स्टार मैंने क्या का आप से कि सारे में बडेंशल है कोडेंशल लिफ्रेंस निकालो इन्टु मास करो खत्मों की बापने क्या दिक्कत है लेकिन एक वर लगा दिया तो जहां कुछ बच सकता है बचाना पड़ेगा अब थोड़ी सी कॉमन सेस्ट करनी पड़ेगी मिस जो मुझे न अगर वो इसको क्रॉस कर जाए इसके फिल्ड में आ जाएगी इसको ट्रेक्ट कर लेगी बड़ी अब यह इतना जो एक्स्ट्रा पडेंशल वाली बात थी निए निकालता अब मैं यह नहीं निकाल सकता हूं सरफ इस वर्ड़ी बात कर रहा हुँ है अर्य गटिंग इट य जैसे इसको क्रॉस कर यह तो मैं तो भेज नहीं है ना मैं यह तो कहने रहा कि वह इतनी स्पीड से जाए उतनी स्पीड से फिर ता मैं बात कुछ और करता आपके साथ वर्ड़ी स्मालर स्टा तो यह पांट निकाले तो यह पांट सपोज पी है जी तो वट इस क्या हो सबस्सक्राइब होगी यहां जिरो कब होगी अगर यह बीगर स्टार का मेंगनी चूट बडाबर हो जाए यह स्मॉलर स्टार का मेंगनी चूट यह इता है मेरा बच्छा फामूला तो बड़िस बिगर स्टार की बात करते हैं चूट अब इस डिस्टंस को माल लेते हैं एक्स क्योंकि छोटे के पास है तो बच्छा बाद 10a माइनस एक्स रह जाएगा बच्छा जी is equal to capital G capital M by x square तो 4 by 10a minus x वराबर है 1 by x 4x वराबर है 10a minus x और यहाँ से x वराबर 2a आगे इसका मतलब यह 2a है और यह बचावा distance कितना है बटा जी 8a है और यह total आपको दिया हुआ है 10a कोई डाउट हो कोई डाउट हो जी इतने पार्ड में कोई डाउट हो यह वर्ड अधरवेस्ट में सीधा बरता potential over here, potential over here minus cutam को रहाँ ना बात को यह दिक्का था क्योंकि पढ़कर आए हुँआ हुआ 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 है यहां से वाँ जनल किता है जोगा जिदे निकालना वे नर्गा करना अधरवाइस तो यह potential की definition है मेरी अगर मैं यहां से यार एक भी दिस इस सपोस्पोंट अगर मैं एक टूबी जा रहा हुँ तो वट इस वी बी माइनस वी इस इकल दो प्रेंशन नर्जी चेंज डिवेड़ेड़ बाइस तो अगर मुझे potential energy change चाहिए कि कितनी दो इसको तो इंटु यह कर देता मैं लेकि मैंने गवा लगा दिया minimum तो उससे मैं बचाना चाहरा हूं जितनी बस सकती है बचाना चाहरा हूं मैं तो चल्ला उसको नाम दे दिया तो इसको ए नाम देल लो इसको बी नाम देल हालाई कि बी जूरूत नहीं है मुझे अजी बाइद डेफिनेशन कि इसको दरब करते हूं नहीं है अतना काम तो मेरा हो गया इतने काम सेखले गर भी दारा कर ली सारी फिक रीटा कर ली मैंने तेकर लो तो पड़ेशल एट पॉइंट ए आ क्या वागा जी एक तो इसका सर्फेस के ओपर माइनस केपिटल जी सिट्फिन एम वाइट फूह एक तूसका अपना वाइट फेसका भी हएह आउटसाइट फॉनित है फ्लस माइनस केपिटल जी केटिलम भाई कितना डिस्टा से जी एट ए रह जाएगा चेक कर लो इस सेंटर से इसके संटर क्योंकि इसका टू ए बटा सब्सक्राइब तो चेक इसको कल्कुलेट कर लो बच्छा जी एट एल सेमा जाएगा यहीं कर दें इसको इतना भी क्या है इसके अंदर इट एल सेमा जाएगा तो 64 65 आजाएगा माइनस 65 जी एम भाई एट चेक कर लोगा अच्छा इस एकुल टू माइनस 65 जी एम भाई एट है कुछ आउट हो प्रेंशल एट पॉइंट पी वीपी अब इसका भी बहा रही है माइनस जी इंटू 16 एम बाई कितना डिसनस है यह इसके भी बाहर आई है माइनस जी एम भाई टू ए दोनों के बाहर है इसके भी बाहर है तो दोनों का सारा माश चलता है अगें एट एल से माश जाएगा बच्छा जी तो माइनस 16 और प्लस 4 माइनस 20 ठीक है जी यहां से 16 आएगा और यहां से इसे कितना है वाटाजी यह उंटीब जी एम बाई एट है क्योंकि मुझे यहां से यहां तो इसका पहले वी-पी माइनस वी ए माइनस वी एक तना बटा जी यह प्लस 65 जी एम भाई एटी सॉल करके 45 फॉर्टी फाइव जी एम भाई एट ए प्रेंशल डिफरेंस आ जाएगा वी-पी माइनस वी ए ठीक है जी वाट इस चेंग इन वनेशनलर्जी वह क्या जाएगी इंटो एम कर दो तो यूपी माइनस यूए चेंग इन वनेशनलर्जी तो इसको उदर पर देता ना मैं फॉर्टी फाइव के पिटल जी के पिटल एम बाई एट ए इंटू स्मॉल एम यह चेंग इन वनेशनलर्जी आपने इसको देनी बॉड़ी उसको भीजना है किस फो में दोगे करने इनजी की फो में दोगे तो हाफ एम वी स्केर बाराबर है फॉर्टी फाइव जी एम बाई एट ए इंटू स्मॉल एम ठीक है बचाजी एम सेम कट गया तो वट इस वी स्केर फॉर्टी फाइव बाई फोर जी एम बाई ए राइट वी स्केर आ गया तो अराम से काम कर लेते हैं यह नाइन इंटू फाइव है तो यह नाइन का बन जाएगा थ्री बाई टू फाइव जी एम बाई ए अंडर दा रूट यह आपके पास व्लॉस्टी आ जाएगी चोटाँ सा एक वर्ड था मिनिमम उसने मेरा सारा सिस्टम चेंज करवा दिया मेरे से अगर यह वर्ड नौत मीसिदां करता इसनलों हरा मैंनेश करता हैं इंटू करता यह देफिशन बताईसा सटैंग बरदकि सब्सक्राल पटेंट्सल यह वा Kollege कोई डाउट हो चले आगे नेक्स देखो गटा है नेक्स कोशन देखो के दो स्टार्स है कोई बात नहीं दो स्टार्स है ठीक है एक का मास चलो कुछ भी ले लो एटम है दूसरे का मास टू एम है एक का डिस्टन्स रिडिस ए है इसकी रिडिस कितनी है एग्जेक्टली और जो इनका गैप है वो है सपोस अगेन आज फिर टैन ए है एक्जेक्टली इनके सेंटर में एक पॉइंट पड़ा बॉड़ी पड़ी हुई है उसको मुझे इंफिनिटी पे लेकर जाना है इसको मुझे इंफिनिटी पे लेकर जाना है भई क्या बताया हुआ है अब यहां से वहां जाना इंफिनिटी पे यहां जाना है तो वी इंफिनिटी पे कहां से वी पी से जाना तो मुझे क्या निकालना पड़ेगा V infinity minus V P into N ये energy चाहिए आपको because this is change in potential energy of the body इतना देनी बड़े है energy इसको तो potential at infinity 0 होता है potential at P निकालो potential at P क्या होगा जी इसका potential होगा midway का है मैंने तो क्या जाएगा minus G 8 M by 5 A plus minus G 2 M by 5 A 5 A minus 8 और 10 बन जाएगे 10 बड़ा 2 2 G M by A आजाएगा पेरे टोटल सारा सॉल करके चेक कर लो जरा एक बड़ी क्योंकि मैंने गहा यह 8 दो दस पांदो 2 G M by A कर दिया कोई राउट दस इस बड़ेंशनल at point P इन्फिनिटी पे जाना है तो यह कर लो जिरो माइनस वो बन जाएगा 2 G M by A into M इस इस उसे का एक बड़ी है जिसका दो बड़ी के बीचे मास रखी हुई है इसको इन्फिनिटी पे लिग जाना यह चेंग बनेशनल जी एक ही बात है तो दिस इस वाग दन तो वाट इस वाग दन अब यह माइनस प्लस हो जाए बटाजी क्योंकि देखो माइनस ना पर 2 G M by A इस इस वाग दन आगे है बटाजी कुई राउट हो कुई राउट हो Is it clear इसका मतलब यह जो बाड़ी थी यहां पर वाड़ी इस प्रेंशनल अरजी ऑफ बाड़ी माइनस टू कैपिटल जी कैपिटल M by A इंटू स्मॉल M यह इसकी प्रेंशनल जी थी बाड़ी की यह दे दी रिलीज होगी प्लस मीज दे दी मैने उसको जो जिससे नेविडिवी इस अट्रेक्शन से बाड़ी थी आजाद करवा दिया इसको कोई डाउट हो डेफिनेशन बहुत काम आएगी मैने का था दो डेफिनेशन है मेरे पास तो VB-VA is equal to UB-UA by M इसको यूज़ करते हैं मौसले नुमेरिकल के अंदर हम बाकि जो दूसरी थी वो ठीक है वो भी करते हैं लेकिन जो आपको यह दर्ट वो देती है इसका मास एंप है रडियस आर है इस meeसे मैंने क्या किया जैसे में फिल्ड में क्या करता था इतना स्कूब आउट कर लिया यहां से ब़ा की सारे पोज़न में मास है यही मतलब बनके मटैँ इस का बाकि सारे पोज़न में मास है ये सारे portion में mass है मेरे पास ठीक है ये सारे portion में मैंने mass दिखा दिया बड़ा है ठीक होगे इतनी बात केते हैं find gravitational potential at point P at the center of scooped portion find gravitational potential at point P at the center of scooped portion हम ऐसे question को कैसे करते हैं कि पहले मालो ये सारा sphere है पहले सारा sphere है total sphere ये सारा sphere है ये वो point P है अभी screwed out नहीं किया तो what is V? solid sphere solid sphere at point P क्या पढ़कर रहे हैं अभी हम? minus हांजी gm by 2r cube हांजी r square 3r square minus r square ये पढ़कर रहे हैं? देख लो ये पढ़कर रहे हैं बड़ाची what is r? r by 2 के बराबर है minus gm by 2r cube 3r square minus क्या बढ़कर बड़ाई ये? solve करके r square by 4 बन जाएगा? ठीक है? fourth is a 11 sorry 12 minus 1 11 by 4 आजाएगा solve करके so this is minus gm by 2r cube into 11 r square by 4 तो ये आगे minus gm minus 11 gm by 8 r आगे बढ़ा this is v solid at p है ठीक है? वो कह रहा है इसमें से ये निकाल लिया अब जो निकाल लिया उसका potential कितना है? चोटे alisphere का तो what is v scooped at p उसके तो वो center पे लाई करता है क्या होता है वो? center पे r 0 हो जाता है तो क्या निकाल रखा है मैंने वो? minus 3 by 2 ठीक है? आज इसकी radius r by 2 है भीटा जी अभी उसका mass मुझे निकालना है यही बनेगा उसका चेक कर लो scooped की बात कर रहो है आपके साथ scooped के center पे यह r 0 हो जाएगा this is general formula r 0 हो जाएगा तो minus 3 by 2 उसका radius of r by 2 है m dash निकालना है उसका m dash कितना होगा बटा जी? what is m dash? total का mass m है 4 by 3 pi r cube वो volume बड़े वाले का था चोटे वाले का volume कितना है 4 by 3 pi r by 2 का cube solve करके check कर लो यह m by 8 आजाएगा बच्चा जी क्यों कितनी बात होगा है हम बहुत करके हैं ग्रेविडेशन के अंदर मतलब जो starting माने उसके article किये थे गर्शे field वारा के article किये थे तो put कर दो minus 3 m ठीक है जी by 8 by 2 और r by 2 यह 2 स्लू कैंसल होगे बटा जी तो minus 1 g रह गया मारा बटा जी g रह गया g रह गया यहांपर g m डेश ठीक है जी g 2 स्लू कैंसल होगे तो 3 by 8 आगा solve करके minus 3 by 8 g m by r आगे बटा good auto बच्चा जी इसके इंदर ठीक है जी चले आगे अब यह मेरे पास scooped portion का यह solid sphere का हमने क्या पढ़ा था जब field की बात की थी जो निकाल दिया उसको minus कर देते हैं तो what is the potential at p v sphere total minus v scooped ऐसे किया था बटा कितना जी minus 11 gm by 8 r minus 3 gm by 8 r यह plus के हो जाएंगे ठीक है जी तो minus 8 gm by 8 r solve करके minus gm by r आ जाएगा बच्चा जी चेक कर लो इसको यह आपका कोश्चन मेंस के अंदर आया हुआ है जही मेंस के अंदर मैंने उठाया वहां से क्यों आपको एप्ली के मैंने पहले लिगा था कि पहले हम सिंपल नमेरिकल करते हैं फिर हम थोड़े बेसिक कॉंसेप्ट की जो तो मैंने आपका आज ग्रेविटेशनल पटेंशल खतम किया बेटा मैंने उसने सबसे होले बेसिक डेफिनेशन की बात की वर्ड़न इंटेकिंगे बॉड़ी फ्रॉम इन इफेनिटी तो जो काम किया उस वर्कों को बॉड़ी के मास से डिवाइड कर दो प्रेंशल एड़ तो मैंने फिर जब उसको डिफेंड किया तो पटेंशल एट पॉइंट इस अमाउंट वर्ड़न ब्रेंगे एक दोनों में रिलेशन बताकि एक दो नमेरिकल वहीं सॉल कर दिया सासा ताकि आपके सेंस क्रेट हो जाए फिर मैंने आपका अब मुझे क्योंकि वह तो मेरा ब आगे जलना था मैंने रिंग की बात की डिस्क की बात की संफियर की बात की और उनको आपको यूज करना सिखा थीक्या मेरा बड़ा जी थैंकी वरी मश्श पढ़ते रो अब आपकी आगे फिर नेक्स्ट इंग करेंगे